तो है गाइस, चलिए आज हम लोग पढ़ेंगे प्रश्नावली 7.11 का सवाल नंबर 7 से, ठीक। तो देखो सवाल नंबर 6 तक हम लोगों ने इसके पहले वाली वीडियो में देख लिया था, तो आज हम लोग देखेंगे सवाल नंबर 7 से। तो यहाँ पर सातवां सवाल यहाँ पर लिखा है ई एक्स और ब्रैकेट में लिखा है लॉग यक्स प्लस में एक बटा यक्स, ठीक। इस सवाल से हम लोग आज शुरू करेंगे, ठीक। उसके बाद 13 सवाल हैं, तो चलिए आज इस वीडियो में इसको ख़त्म कर देते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
तो देखो इस सवाल को लगाने के लिए सबसे पहले हमें क्या करना होगा, ये जो ब्रैकेट है इस ब्रैकेट को इसमें गुणा करके इस दोनों में, मतलब इस ब्रैकेट को खोलना पड़ेगा, ठीक। तो देखो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने इसके पहले वाले वीडियो को नहीं देखे हैं तो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको दे दूंगा, वहां से जाकर आप वीडियो को देख लेना, ठीक। तो देखो यहाँ पर एक बार हम लोग इसका ब्रैकेट खोलेंगे तो यहाँ पर इसको इससे गुणा करेंगे तो देखो ये क्या हो जाएगा, ये हमारा हो जाएगा ई एक्स, उसके बाद में हो जाएगा लॉग एक्स, ठीक। उसके बाद में यहाँ पर है, ठीक, इसका डी एक्स से गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा डी एक्स, उसके बाद प्लस में अब यहाँ पर इसमें वो करेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा, देखो ई एक्स को इसमें गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा ई एक्स इंटू में एक बटे में यक्स और ये हो जाएगा हमारा डी एक्स, ठीक। तो ये हो गया, मतलब ब्रैकेट इसका खुल गया। अब इसके बाद हम लोग क्या करेंगे, इसको समाकलन कर देंगे, ठीक। इसका अब देखो समाकलन करने के लिए हमें हमने क्या बताया था, आईलेट के अकॉर्डिंग अगर आप मानेंगे तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, लॉग एक्स का पहले हो जाएगा, ठीक, और ये हो जाएगा हमारा दूसरा, ठीक। देखो आ, अगर आपको आईलेट का फंडा नहीं पता है तो सीधा सा समझ लो कि जिसका समाकलन आसानी से हो जाए उसको दूसरा मानना है। तो ई एक्स का समाकलन आप आसानी से कर सकते हैं क्योंकि ई एक्स का क्या होता है, ई एक्स ही होता है, ठीक, समाकलन। तो ई एक्स को हम दूसरा मानेंगे और लॉग एक्स का क्या समाकलन कर सकते हैं, नहीं कर सकते, इसलिए इसको हम फर्स्ट मानेंगे, ठीक। तो फर्स्ट सेकंड मान लो ऐसे करके और इसका समाकलन कर दो, ठीक। अब यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर इसको सबसे पहले और इस इधर, इधर इसको अभी नहीं सॉल्व करना, ठीक, क्योंकि ये अंत में कट जाएगा, ठीक। तो इसलिए इसको चुपचाप से ऐसे लिखा रहने देना, ठीक। अब देखो यहाँ पर क्या हो जाएगा, सिर्फ इसको सॉल्व करते चलो, आ, बस इसको ऐसे लिखते चलो क्योंकि अंत में कटेगा, ठीक, इसलिए बता रहे हैं। अब यहाँ पर देखो क्या हो जाएगा, जो पहला होता है उसको सबसे पहले उसी तरीके से लिख देते हैं, जो दूसरा होता है उसका समाकलन करना होता है तो दूसरे का समाकलन कर दिया, उसके बाद माइनस लगा दो, ठीक, और यहाँ पर समाकलन का चिन्ह लगाओ। उसके बाद में जो पहला है उसका हमें अवकलन करना है, इसका अवकलन करेंगे तो कितना हो जाएगा, तो ये हो जाएगा एक बटा एक्स हो जाता है, क्योंकि लॉग एक्स का होता क्या, एक बटा एक्स होता है। उसके बाद दूसरा जो है इसका समाकलन करना हमें, तो ई एक्स का समाकलन ई एक्स ही होगा, ठीक, और ये हो जाएगा हमारा डी एक्स। उसके बाद प्लस में ये हो जाएगा ई एक्स इंटू में एक बटे में एक्स डी एक्स, ठीक, प्लस में सी लिख देना, ठीक। अब देखो यहाँ पर ई एक्स एक बटा यक्स, देखो ई एक्स एक बटा यक्स डी एक्स, देखो ये प्लस में है ये माइनस में है, बाकी दोनों वही हैं, तो इससे ये कट जाएगा, इसलिए मैंने कहा इसको सॉल्व नहीं करना है क्योंकि देखो अब कट गया, ठीक है। तो हमारा जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ई एक्स लॉग यक्स प्लस में सी, ये हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक। चलिए अब अगला सवाल देखते हैं। तो देखो ये है हमारा सवाल नंबर आठ, ठीक। अब यहाँ पर भी हमें वैसे ही करना है, इसमें भी देखो बड़ा ब्रैकेट बना है तो इसको हमें खोलना है, ठीक। सेम ऐसे ही सवाल है, ठीक, जैसे सवाल नंबर सात है, ठीक। अब यहाँ पर देखो इसको अगर हम लोग देखेंगे तो ई एक्स को इसमें गुणा करेंगे तो हो जाएगा ई एक्स, उसके बाद में हो जाएगा लॉग सेक यक्स प्लस में टेन यक्स हो जाएगा, ठीक। उसके बाद में ये डी एक्स इसमें गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा डी एक्स प्लस में इधर हो जाएगा ई एक्स, उसके बाद में ई एक्स को इसमें गुणा करेंगे तो ई एक्स और ये हो जाएगा हमारा सेक एक्स डी एक्स हो जाएगा, ठीक। ये हो गया। अब हमें भी क्या करना है, इसमें भी क्या करना है, ये लॉग वाला है तो इसको पहला मान लो और इसका मान लो दूसरा, ठीक। और इसको कुछ भी ना करो ये, क्योंकि इसमें भी कट जाएगा, ठीक। तो ये हो जाएगा हमारा जो पहला है उसको पहले छोड़ दो, ठीक, सेक एक्स प्लस में टेन एक्स, ये हमारा पहला है। दूसरा जो है इसका समाकलन करो, दूसरे का समाकलन ई एक्स ही होगा, उसके बाद ई एक्स है। उसके बाद यहाँ पर देखो जो पहला है इसका अवकलन करो, ठीक, तो इसका जो अवकलन हो जाएगा वो क्या होगा, सेक एक्स होगा, ठीक। अब क्यों होगा, देखो आ, आपको इसको याद रखने की मैं ट्रिक बता दूं। देखो अगर आप सेक एक्स का समाकलन करेंगे, आपको सूत्र पता होगा अब कि सेक एक्स का जो समाकलन होता है वो होता है लॉग सेक एक्स प्लस में टेन एक्स होता है, ठीक। अब सेक यानी कि समाकलन क्या होता है, यानी अवकलन का बिल्कुल उल्टा होता है, समाकलन अवकलन का बिल्कुल उल्टा होता है। तो कहने का मतलब है अगर सेक एक्स का यानी कि जो समाकलन होता है वो अगर लॉग सेक एक्स प्लस में टेन एक्स होता है तो क्या लॉग सेक एक्स प्लस में टेन एक्स का अवकलन ही क्या सेक एक्स नहीं होगा? तो यानी कहने का मतलब है, बस सीधा से याद रखो कि लॉग सेक एक्स प्लस में टेन एक्स सूत्र समझ लो कि ये सूत्र ही है, ठीक, और सूत्र है ही, ठीक। अगर आप इसको सॉल्व करोगे, मतलब इसका अवकलन करोगे, सॉल्व करोगे तो ये सेक एक्स आ गया, ठीक। तो कहने का मतलब है लॉग सेक एक्स प्लस में टेन एक्स इसका जो अवकलन होता है वो सेक एक्स होता है, ठीक। इसके पहले भी प्रश्नावली में आ, मतलब sec log sec x plus में टेन एक्स आया था, अगर आप कंटिन्यू वीडियो देखते होंगे तो मैंने इसके पहले भी इसके बारे में डिस्कस किया था, ठीक। तो देखो कहने का मतलब है इसका जो अवकलन करेंगे तो इसका अवकलन हो जाएगा सेक यक्स, ठीक। उसके बाद दूसरे का समाकलन ई एक्स का समाकलन करो क्या हो जाएगा, ई एक्स ही होगा, उसके बाद हो जाएगा डी एक्स, ठीक। और इधर ये पूरा लिखा जो इसको ऐसे लिख लो, ठीक, ये हो जाएगा E x sec x d x, ठीक। अब देखो ये प्लस, देखो ये भी सेक, ये भी मतलब वही है और ये भी वही है, ये प्लस में ये माइनस में, इससे ये कट जाएगा, ठीक, और ये हमारा आंसर हो जाएगा, यानी हमारा आंसर हो जाएगा E x log sec x और प्लस में टेन एक्स प्लस में सी, ये हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक। चलिए अब सवाल नंबर नौ देखते हैं। तो देखो ये है हमारा सवाल नंबर आ, मतलब नौ, ठीक। अब यहाँ पर हमें क्या करना है, यहाँ पर सबसे पहले तो हमें क्या करना है, यहाँ पर मतलब इसको वन माइनस कॉस एक्स, इसको पूरा एक हर मान लेना, ठीक। और हर है ही मतलब, ठीक, नीचे वाले को क्या बोलते हैं, हर बोलते हैं, तो मतलब ये हमारा हर है। उसके बाद में ये क्या होता है, वन माइनस साइन यक्स है। हमको क्या करना है, ये जो माइनस है यहाँ से इसको अलग अलग करना है, ठीक। जैसे आपने पढ़ा होगा ना कि तीन बटा चार हो और प्लस में मान लो यहाँ पर तीन बटा मान लो यहाँ पर चार हो, या फिर मान लो यहाँ पर चार बटा चार हो, ठीक, ऐसे मान लो। तो यहाँ पर क्या होता है, अगर नीचे वाला हर बराबर होता है तो इसको हम लिख सकते हैं तीन, उसके बाद यहाँ पर जो चिन्ह है उसको यहाँ पर लगाना है और यहाँ पर लिखेंगे चार और बटे में अगर दोनों का हर बराबर हैं तो उसको इसको मतलब सिर्फ एक बार लिखते हैं। तो अगर ये ऐसे लिखा हो तो क्या इसको हम अलग-अलग करेंगे तो ये ऐसे बन जाएगा, ठीक। तो यहाँ पर वैसे ही समझो, ये मतलब अगर मान लो यहाँ पर माइनस होता तो यहाँ पर भी माइनस होता, उसी तरीके से यहाँ पर माइनस है तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं, जैसे यहाँ पर इसको हम क्या कैसे लिखेंगे, अब अलग-अलग करेंगे तो ये हो जाएगा तीन और बटे में चार हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर जो चिन्ह है उसको बीच में लगाएंगे, फिर उसके बाद ये चार है और चार बटे में चार कर देंगे, ठीक। सेम तरीका यहाँ पर अपनाना, ठीक। कैसे, देखो ये हो जाएगा हमारा एक बटे में वन माइनस कॉस एक्स, यहाँ पर जो माइनस लगा उसको बीच में लगा लेंगे, और ये जो साइन एक्स है इसको लिखेंगे साइन एक्स बटे में वन माइनस कॉस एक्स, ठीक, ये हो जाएगा। उसके बाद में इंटू में ई एक्स और ये हो जाएगा हमारा डी एक्स, ठीक। अब हमको क्या करना है, ई एक्स से इसमें गुणा करना है, मतलब ई एक्स डी एक्स से इसमें भी गुणा करना है, इसमें भी गुणा करना है, ठीक। मतलब इसको अब ब्रैकेट खोल के इसको अलग-अलग कर लेना है, ठीक, ताकि हम इसका समाकलन कर सकें। अब अब यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा, देखो अब यहाँ पर वन माइनस कॉस एक्स इसके स्थान पर लिखना क्या है, मैंने अगर आप मेरे मतलब पॉइंट न्यू वीडियो देखते होंगे तो आपको पता हो गया होगा, आप सूत्र याद ही हो गया होगा कि इसके स्थान पर जो सूत्र होता है वो क्या होता है। चलिए मैं आपको बताता हूँ। देखो मान लो अगर आप भूल गए हों तो देखो यहाँ पर जो कॉस एक्स हो जाएगा तो इसके बराबर जो सूत्र होता है वो one minus two sine square x बटे में टू होता है, ठीक। क्योंकि यहाँ देखो कॉस टू एक्स का ये सूत्र होता है, कॉस टू एक्स बराबर क्या होता है, one minus two sine square x होता है, तो यहाँ पर टू एक्स होता है तब यहाँ पर साइन एक्स होता है, लेकिन यहाँ पर एक्स है तो यहाँ पर इसका आधा होता है ना, तो इसलिए ये एक्स बटा टू है, ठीक। उसके बाद में अब यहाँ पर इसको इधर ले आओ, इसको इधर ले जाओ, ठीक, तो हो जाएगा टू साइन स्क्वायर यक्स बटे में टू बराबर में वन माइनस में कॉस एक्स, यानी इसके स्थान पर हम लोग इसको लिखेंगे, ठीक। तो ये हो जाएगा हमारा एक बटे में टू साइन स्क्वायर यक्स बटे में टू, ठीक। अब ई एक्स डी एक्स इसमें गुणा करो, इंटू में ई एक्स डी एक्स हो गया, ठीक। उसके बाद माइनस का चिन्ह लगा, माइनस का चिन्ह लगाओ, फिर यहाँ पर समाकलन का चिन्ह लगाओ, यहाँ पर हो जाएगा ऊपर साइन एक्स को हम लिख सकते हैं टू साइन यक्स बटे में टू इंटू में कॉस यक्स बटे में टू, ये सूत्र होता है, ठीक।
और यहाँ पर इसको हम लोग साइड में कर देते हैं, ठीक। उसके बाद बटे में, और बटे में वन माइनस कॉस एक्स के स्थान पर हम लोग लिखेंगे टू साइन स्क्वायर यक्स बटे में टू, उसके बाद में इंटू में यहाँ पर ई एक्स भी लिख दो क्योंकि ये ई एक्स है, ठीक। देखो ये दो से ये दो कट गया, ये साइन से ये साइन कट गया, ये वाला सूत्र आप जानते होंगे ना, साइन टू एक्स बराबर जो होता है वही वाला सूत्र है, ठीक। तो यहाँ पर अब यहाँ पर देखो ये कट गया, यहाँ पर क्या बचा, इधर कॉस बचा, इधर साइन बचा, ठीक, बाकी और सब कट गया। तो ये हो जाएगा हमारा, देखो एक बटे में टू, ये कांस्टेंट है, इसको आगे निकाल दो, ठीक। और यहाँ पर एक बटे में साइन स्क्वायर का मतलब क्या होता है, कॉसेक स्क्वायर, तो ये हो जाएगा हमारा ई एक्स है, तो ये हो जाएगा हमारा ई एक्स इंटू में, और ये हो जाएगा हमारा बन जाएगा कॉसेक स्क्वायर यक्स बटे में टू, और ये हो जाएगा डी एक्स, ठीक। उसके बाद में माइनस इधर क्या हो जाएगा, इधर हो जाएगा हमारा कॉट यक्स, क्योंकि कॉस बटे में साइन क्या होता है, कॉट होता है, तो कॉट यक्स बटे में टू हो जाएगा इंटू में ई एक्स डी एक्स हो जाएगा, ठीक। अब हमें यहाँ पर क्या करना है, देखो यहाँ पर इसको फर्स्ट मान लेना है, इसको सेकंड मान लेना है, ठीक। क्यों मान लेना है, इसका सेकंड मानना है, देखो यहाँ पर वैसे दोनों में मतलब दोनों का समाकलन यहाँ पर हो जाएगा, ठीक, आसानी से। देखो ई एक्स का तो ई एक्स होता है मतलब समाकलन, और कॉसेक स्क्वायर का अगर समाकलन करोगे तो ये हो जाता है माइनस कॉट, मतलब कॉट होता है, तो इसलिए हमने इसको फर्स्ट मान लिया, इसको सेकंड मान लिया, ठीक। तो देखो अब ये क्या हो जाएगा, अब ये हमारा हो जाएगा, यहाँ पर इसको सबसे पहले लिखेंगे एक बटे में टू, और यहाँ पर बड़ा ब्रैकेट बनाएंगे, यहाँ पर इसको फर्स्ट इसको सेकंड मान लो, ठीक। तो अब यहाँ पर क्या हो जाएगा, पहले को उसी तरीके से लिख दो, दूसरे का समाकलन कर दो, तो दूसरे का समाकलन करेंगे तो हो जाएगा माइनस का कॉट यक्स बाई टू, और यक्स बाई टू को मतलब इसका जब आ, मतलब यक्स बाई टू है इसलिए ये क्या हो जाएगा, मतलब इसका दोबारा से हो जाएगा, तो ये हो जाएगा मतलब देखो बटे में हम वन बटा टू लिखेंगे और वन बटा टू क्या होता है, बटे के नीचे बटा हो जाए तो पलट जाएगा, ठीक। तो यानी कि ये हो जाएगा टू हमारा ऊपर हो जाएगा, ठीक। ये टू कहाँ से आया, इसका जब दोबारा से मैंने समाकलन कर दिया, ठीक। या फिर अगर आप ऐसे ना समझ में आओ कि मैं दोबारा कैसे क्या कर रहा हूँ, ठीक, तो आप सीधा से इसके स्थान पर आप टी मान लो पहले, ठीक, टी मान के कर दो, समझ में आ जाएगा फिर, ठीक। तो मतलब कुल मिलाकर इसका जो समाकलन हो जाएगा वो इतना ही होगा, ठीक। उसके बाद माइनस में मतलब जिनको नहीं समझ में आ रहा हो उनको बता सकते हैं कि यहाँ पर आप टी मान सकते हो, ठीक। फिर फिर मतलब सॉल्व कर लेना, फिर हो जाएगा, ठीक। यहाँ पर हो जाएगा माइनस लगाओ, समाकलन का चिन्ह लगाओ, पहले का अवकलन करो तो यही होगा, ठीक। उसके बाद इसका समाकलन करो तो ये हो जाएगा माइनस का cot x by two, x by two दोबारा टू हो जाएगा, डी एक्स हो जाएगा। और उसके बाद में यहाँ पर लगाना है माइनस, ये जो लिखा है इसको लिख दो चुपचाप से, e x cot x by two d x, ठीक। तो ब्रैकेट बंद कर देना, ये हो जाएगा हमारा। देखो ये ऐसा करते हैं, इसमें गुणा करो पहले, तो ये हो जाएगा हमारा अब ई एक्स, उसके बाद माइनस लगा, यहाँ पर माइनस लगा दो, माइनस का कॉट यक्स बाई टू, ठीक, और बटे में टू, ठीक है, बटे में टू है, उसके बाद ये गुणे में टू है, उसके बाद हो जाएगा माइनस में एक बटे में टू, और यहाँ पर क्या हो जाएगा, एक, देखो एक बटे में टू, उसके बाद ये टू है, ये आगे आ जाएगा तो ये गुणे में टू हो जाएगा, ठीक, क्योंकि ये कांस्टेंट है ये टू वाला, तो ये आगे आ जाएगा। उसके बाद में अंदर ये हो जाएगा माइनस माइनस प्लस, और ये हो जाएगा e x cot x by two d x बचेगा। उसके बाद माइनस में e x cot x by two d x, ठीक। उसके बाद में देखो ये दो से ये दो कट जाएगा, ये दो से ये दो कट जाएगा, ठीक, कुल मिलाकर ये बन जाएगा हमारा e x cot x by two हो जाएगा, और इधर ये हो जाएगा प्लस में e x cot x by two d x और माइनस में e x cot x by two और डी एक्स प्लस में सी, ठीक। देखो दोनों सेम है और ये प्लस में ये माइनस में, तो ये कट जाएगा, ठीक। तो हमारा जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा माइनस का e x cot x by two plus में सी, ये हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक। चलिए अब अगला सवाल देखते हैं। देखो सबसे पहले मैं आपको आपको बता दूं कि यहाँ पर जो Chitra Prakashan में जो सवाल मतलब किताब बुक में जो प्रश्नावली में लिखा होता है उसमें समाकलन के ऐसे चिन्ह नहीं लगाया होता है, ना डी एक्स लिखा होता है, बस चुपचाप से इतना सवाल लिख देते हैं, ठीक। और मतलब ये समाकलन का चिन्ह और डी एक्स ये अपनी तरफ से आपको जब समाकलन करना है तब मतलब लगा देना है, ठीक। तो मतलब ये समाकलन का चिन्ह है, यही बताता है कि समाकलन हमें इसका करना है, ठीक। और चलिए अब यहाँ पर इसको समझते हैं कैसे सॉल्व करना है। यहाँ पर भी हमें क्या करना है, यहाँ ये जो माइनस है यहाँ से इसको अलग-अलग कर लेना है, ठीक। और यहाँ पर इसके स्थान में जो सूत्र लिखना है वो देखो, कहने का मतलब है कॉस टू एक्स वाला तो सीधा जानते होंगे, चलिए समझाते हैं आपको। देखो कॉस टू एक्स का जानते हो तो क्या होता है सूत्र, वन माइनस में टू साइन स्क्वायर एक्स होता है, ठीक। कहने का मतलब है ये क्या होता है, ये दुगना होता है और इसका ये यहाँ पर जो गुणांक होता है साइन का वो आधा होता है, किसका, इसका आधा होता है। अगर यहाँ पर टू एक्स होता है तो यहाँ पर एक्स होता है, अगर यहाँ पर फोर एक्स होगा तो यहाँ पर कितना होगा, टू होगा, ठीक। तो इसको हम फोर बना लेते हैं क्योंकि हमें ज़रूरत है। तो ये जाएगा फोर, तो ये हो जाएगा, इसका मतलब आधा क्या हो जाएगा, टू एक्स हो जाएगा, तो ये टू एक्स हो जाएगा। उसके बाद इसको इधर ले आओ, इसको इधर ले जाओ, ठीक। तो हो जाएगा two sine square two x हो जाएगा बराबर में वन माइनस, इसको इधर ले आएंगे तो ये हो जाएगा माइनस में, ठीक, हो जाएगा कॉस फोर एक्स। तो कहने का मतलब है one minus cos four x के स्थान पर हमें two sine square two x लिखना है, ठीक, पहले ही बता दिया। अब इसको अलग-अलग करके यहाँ पर ई एक्स डी एक्स इसमें गुणा कर दो, ठीक। ऐसा करते हैं हम लोग, जैसे इसके sawal no. 9 में मतलब किए हैं वैसे इसमें भी करना है, तो ऐसा करते हैं हम लोग डायरेक्ट यहाँ पर गुणा कर देते हैं, ठीक, इसको अलग-अलग करके। अब यहाँ पर क्या हो जाएगा, इसको जब अलग-अलग करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा साइन फोर एक्स हो जाएगा। देखो ये साइन जो फोर एक्स है इसको हम लिख सकते हैं साइन टू एक्स, ऐसे करके लिख सकते हैं। अब देखो साइन टू एक्स जो होता है इसका जो सूत्र होता है टू साइन एक्स इंटू में कॉस एक्स होता है, ठीक। मतलब यहाँ पर ये जो टू है, टू के बाद जो लिखा होता है उस मतलब यहाँ पर जो लिखा होता है वही चीज़ यहाँ पर यक्स और ये जो कॉस एक्स है साइन एक्स है इसका गुणांक होता है, ठीक। अब यहाँ पर देखो जैसे कि अब यहाँ पर क्या है, यहाँ पर है साइन टू, टू और टू एक्स, ठीक। तो ये बन जाएगा टू, उसके बाद में साइन, अब यहाँ पर मतलब साइन के बाद आप क्या लिखोगे जो यहाँ पर होगा, ठीक, टू एक्स इंटू में कॉस, इसको भी लिखना है टू एक्स, ठीक। तो ये हमारा सूत्र बन गया ना सब अब, ठीक है। अब हमको क्या करना है, इसको रखना है यहाँ पर, तो इसके स्थान पर हम लोग क्या लिख देंगे, इसके स्थान पर हम लोग लिखेंगे साइन टू एक्स इंटू में कॉस टू एक्स बटे में, और one minus cos four x के स्थान पर हमें लिखना है two sine square two x, ठीक। उसके बाद में ई एक्स डी एक्स से गुणा कर दो, माइनस लगा दो, यहाँ पर लिखेंगे चार ऊपर, ठीक, और बटे में ऊपर ई एक्स है और डी एक्स इससे भी गुणा करना है। उसके बाद बटे में इस ये बचेगा मतलब, ठीक, यहाँ पर बीच में माइनस लगा दिया, उसके बाद ये नीचे बचेगा मतलब बटे में लिखना है, और इसके स्थान पर हम लोग लिखेंगे कितना लिखेंगे, two sine square two x, ठीक। अब देखो ये दो से इसको काटो तो ये हो जाएगा दो दूना चार, और ये दो से दो कट जाएगा, एक से तो ये कट जाएगा, यहाँ पर एक बचेगा, यहाँ पर बचेगा कॉस टू एक्स बटे में साइन टू एक्स, ये हमारा बन जाएगा कुल मिलाकर ई एक्स इंटू में ई यानी कॉस बटे में साइन के स्थान पर हो जाएगा हमारा कॉट टू एक्स, ठीक, और उसके बाद में हो जाएगा डी एक्स, ठीक, उसके बाद हो जाएगा माइनस में, और ये जो टू है कांस्टेंट है इसको आगे निकाल दो, और यहाँ पर हो जाएगा हमारा ई एक्स इंटू में एक बटे में साइन स्क्वायर का मतलब क्या हुआ, ये बन जाएगा हमारा cosec square two x d x, ठीक, डी एक्स। अब हमें क्या करना है, यहाँ पर इसका समाकलन नहीं करना है और यहाँ पर हमें इसको फर्स्ट मान लेना है, इसको सेकंड मान के और इसका समाकलन कर देना, ठीक। तो ये हमारा बन जाएगा ई एक्स, उसके बाद में cot two x d x, ठीक, माइनस में। अब यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर क्या होगा, इसको टू लिखो और उसके बाद बड़ा ब्रैकेट बना दो, पहला जो है उसको पहले उसी की तरह से लिख दो, दूसरे का समाकलन कर दो, मतलब इसका समाकलन करेंगे तो क्या हो जाएगा, माइनस का कॉट टू एक्स होता है, और समझ लो टू एक्स का दोबारा होगा तो यह बटे में टू हो जाएगा, ठीक। देखो इसके स्थान पर टी मान सकते हो, ठीक, कहने का मतलब है चाहे जैसे करो चाहे चाहे ऐसे समझो, क्योंकि देखो सूत्र मैं आपको बता, बता देता हूँ क्यों, मतलब बटे में मैंने टू लिख दिया, ठीक। जस्ट वन सेकंड मैं आपको दिखाता हूँ। देखो देखो सूत्र जो होता है वो होता है कि कॉस अगर ए एक्स हो तो इसका जो समाकलन हो जाता है तो इसका समाकलन होता है साइन ए एक्स होता है और ए के स्थान पर जो चीज़ लिखा होता है उसको हम बटे में लिख देते हैं, ठीक। बस ये सूत्र समझो कि ये सूत्र है हमारा, ठीक। तो यानी कहने का मतलब है, और यहाँ पर हमारा क्या था, यहाँ पर हमारा टू एक्स था, तो यानी टू यानी ए के स्थान पर यहाँ पर क्या है टू है, तो टू बटे में लिख दिया, ठीक। उसके बाद अब यहाँ पर क्या है माइनस लगा डालो, ठीक, समाकलन का चिन्ह लगाओ। अब पहले का अवकलन करेंगे तो ई एक्स हो जाएगा, दूसरे का समाकलन करेंगे तो हो जाएगा माइनस माइनस प्लस, क्योंकि पता है कि माइनस में होगा तो माइनस माइनस प्लस, और ये हो जाएगा बटे में टू, और ये हो जाएगा हमारा डी एक्स, ठीक। ये हो गया, ब्रैकेट बंद कर दो, और ये टू जो है देखो ये बड़ा ब्रैकेट बनाना, ये टू से इसमें भी गुणा करो इसमें भी गुणा करो, तो ये बन जाएगा हमारा अब e x cot two x d x, ठीक। उसके बाद में माइनस में यहाँ पर गुणा करेंगे तो हो जाएगा माइनस का टू ई एक्स, ये माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस हो जाएगा, ठीक, और जाएगा कॉट टू एक्स, ठीक, और बटे में टू हो जाएगा, ठीक। उसके बाद में ये हो जाएगा माइनस, इसमें गुणा करेंगे हो जाएगा माइनस और टू हो जाएगा, और ये जो टू है एक बटे में टू ये आगे आ जाएगा, मतलब एक बटे में टू आगे आ गया। उसके बाद अंदर क्या है e x cot two x d x, ठीक, ये दो से ये दो कट जाएगा और ये दो से ये दो कट जाएगा, ठीक। और फिर उसके बाद में अब यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा e x cot two x और डी एक्स, ठीक, प्लस में आ, ये सॉरी इसको ब्रैकेट बना दो, ठीक, ये ब्रैकेट है e x cot two x, ठीक, ये है, और उसके बाद कुछ नहीं है। फिर उसके बाद है माइनस, और ये हमारा e x cot two x d x, ठीक। और देखो ये माइनस में है ये प्लस में है, दोनों वही चीज़ हैं, तो यहाँ पर इसको काट दो, तो यहाँ पर क्या बचा है, यहाँ पर बचा है e x cot two x plus में सी, तो ये हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक। चलिए अब अगला सवाल देखते हैं। तो देखो ये है हमारा सवाल नंबर ग्यारह। अब इस सवाल को हमें लगाना कैसे है, अब देखो यहाँ पर भी हमें सबसे पहले क्या करना है, इसको सबसे पहले यहाँ से अलग-अलग कर लेना है, ठीक, अलग-अलग वैसे ही करना है। तो यहाँ पर सबसे पहले हम ई के पावर थ्री एक्स लिख देते हैं और यहाँ पर इसको अलग-अलग करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा तीन बटे में ये हो जाएगा कॉस एक्स प्लस में ये हो जाएगा हमारा टेन एक्स बटे में कॉस एक्स हो जाएगा, ठीक, प्लस में सॉरी ये हो जाएगा डी एक्स, ठीक, बस और कुछ नहीं लिखना है यहाँ पर।
अब देखो यहाँ पर तीन बटा कॉस एक्स है तो तीन यहाँ पर क्या हो जाएगा, कांस्टेंट हो जाएगा, मतलब आगे आ जाएगा, यहाँ पर बचेगा एक और एक बटे में कॉस एक्स का मतलब क्या होता है, ये हो जाएगा हमारा सेक एक्स, ठीक। तो यहाँ पर ई की पावर जो थ्री एक्स है इसमें गुणा करना है, ठीक, ब्रैकेट मतलब खोलना है। तो यहाँ पर हो जाएगा हमारा ई एक्स। अब देखो यहाँ पर तीन कांस्टेंट है, इसको आगे निकाल दो, हो जाएगा ई थ्री एक्स इंटू में एक बटे में कॉस का मतलब क्या हो जाएगा, ये हमारा बन जाएगा, सॉरी ये बन जाएगा हमारा सेक एक्स और ये हो जाएगा डी एक्स, ठीक, प्लस में। अब यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये देखो देखो टेन को पहले हमें टेन की जैसे लिखना, ठीक, टेन एक्स मैंने लिख दिया। उसके बाद ये देखो सबसे पहले एक बटे में कॉस का मतलब क्या हो जाएगा, ये हमारा बन जाएगा सेक एक्स इंटू में टेन एक्स पहले से था, टेन एक्स लिख दिया। उसके बाद में इससे गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा इंटू में ई की पावर थ्री एक्स और ये हो जाएगा हमारा डी एक्स, ठीक, ये हो जाएगा। अब हमें करना है इसका समाकलन। अब समाकलन कैसे करेंगे, और यहाँ पर भी हम लोग क्या करेंगे, इसको सॉल्व करते हैं, चाहे चाहे आप इसको सॉल्व करो चाहे इसको सॉल्व करो, किसी एक को सॉल्व करना है और दूसरा कट जाएगा, ठीक। अब देखो यहाँ पर हम चलो ऐसे इसको सॉल्व करते हैं, ठीक। तो इसको ऐसा करते हैं, इसको फर्स्ट मान लो और इसको मान लो सेकंड, ठीक। अब यहाँ पर हो जाएगा तीन और पहले बड़ा ब्रैकेट बना लो, और यहाँ पर जो पहला है इसको सबसे पहले उसी तरीके से लिख दो, ठीक। उसके बाद दूसरे का समाकलन करना, इसका समाकलन करेंगे तो हो जाएगा ई की पावर थ्री एक्स बटे में थ्री एक्स हो जाएगा बटे में तीन, ठीक। और माइनस लगाना है यहाँ पर, पहले इसका हमें अवकलन करना है, तो सेक एक्स का जो अवकलन होता है वो होता है सेक एक्स इंटू में टेन एक्स, ठीक, इंटू में। अब दूसरे का हमें समाकलन करना है तो ये हो जाएगा ई के पावर थ्री एक्स बटे में तीन, ये हो जाएगा हमारा डी एक्स, ठीक, प्लस में। अब ये जो लिखा है इसको ऐसे लिख दो, ठीक, ये लिखा है ई की पावर थ्री एक्स इंटू में सेक एक्स इंटू में टेन एक्स का डी एक्स, ठीक। अब यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर ब्रैकेट आपको बंद कर देना, ठीक। अब ये तीन से इसमें भी गुणा करना है, इसमें भी गुणा करना है। जब तीन से गुणा करेंगे, देखो इसमें तीन से गुणा करेंगे तो ये तीन से ये तीन कट जाएगा, ठीक। तो हमारा बचेगा यहाँ पर ई एक्स, उसके बाद में सेक एक्स, ठीक, और सॉरी ये थ्री एक्स है, और यहाँ पर क्या बचेगा माइनस, इसमें जब गुणा करेंगे यहाँ पर तीन से तो इधर भी तीन है तो तीन से तीन ये भी कट जाएगा, तो ये जो बन जाएगा हमारा ई का पावर थ्री एक्स और हो जाएगा सेक एक्स इंटू में टेन एक्स और ये हो जाएगा हमारा डी एक्स, ठीक। और प्लस में ये क्या लिखा हुआ है, ई का power three x sec x into में टेन एक्स का डी एक्स, ठीक। देखो दोनों सेम है, माइनस प्लस का डिफरेंस है, तो इसमें से इसको घटाओगे तो घट जाएगा और ये हो जाएगा हमारा ई का पावर थ्री एक्स और हो जाएगा सेक एक्स प्लस में सी, ठीक। ये हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक। चलिए अब अगला सवाल देखते हैं।
अब ये देखो हमारा सवाल नंबर बारह है, यहाँ पर भी हमें सबसे पहले क्या करना होगा, इसको अलग अलग करना, ठीक। सिंपल से इसको सबसे पहले अलग अलग कर देते हैं, फिर गुणा करते हैं, ठीक। देखो ये हो जाएगा हमारा कॉस यक्स बटे में नीचे हो जाएगा कॉस स्क्वायर यक्स हो जाएगा, ठीक। और उसके बाद माइनस में इधर हो जाएगा हमारा साइन यक्स, और यहाँ पर जो कॉस स्क्वायर है, देखो यहाँ पर हम सीधा सा कॉस स्क्वायर लिखेंगे। अब कॉस स्क्वायर को ऐसा करते हैं, एक देखो यहाँ पर कॉस स्क्वायर का मतलब क्या हुआ, दो कॉस हैं, तो एक कॉस को यहाँ पर लिखना है और एक को लिखना है यहाँ पर, ठीक। ये कॉस एक्स ऊपर एक लिख लो, और ये हो जाएगा हमारा। अब देखो साइन बटे में कॉस का मतलब क्या हो जाएगा, टेन हो जाएगा, एक बटा कॉस का मतलब क्या हो जाएगा, सेक हो जाएगा, ठीक। तो ये हमारा जो बन जाएगा, अब ई एक्स इसमें गुणा कर दो तो हो जाएगा हमारा ई का पावर माइनस यक्स और एक कॉस से कॉस काट देंगे और यहाँ पर बचेगा नीचे एक कॉस बचेगा, ठीक। तो एक बटे में कॉस एक्स का मतलब क्या हो जाएगा, ये बन जाएगा हमारा सेक यक्स और ये हो जाएगा डी एक्स, ठीक, माइनस में। अब यहाँ पर इसको इसमें गुणा करेंगे तो ई के पावर माइनस यक्स हो जाएगा इंटू में ये हो जाएगा हमारा, देखो एक बटे में कॉस का मतलब क्या हो जाएगा सेक यक्स इंटू में साइन बटे में कॉस का मतलब क्या हो जाएगा टेन यक्स और ये हो जाएगा हमारा डी एक्स, ठीक। अब इसको समाकलन करेंगे, समाकलन में ऐसा ही करना है कि इसको सॉल्व करते हैं और ये भी कट जाएगा आगे चल के, ठीक। तो ऐसा करते हैं, इसको हम लोग फर्स्ट मानते हैं, इसको सेकंड मानते हैं, ठीक। तो यहाँ पर पहले का हम लोग छोड़ देंगे और दूसरे का समाकलन करेंगे तो ई की पावर माइनस एक्स का समाकलन हो जाएगा और बटे में हो जाएगा माइनस का एक, ठीक। उसके बाद माइनस में अब यहाँ पर इसका अवकलन करेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा सेक एक्स इंटू में टेन एक्स हो जाएगा, इसका इसका अवकलन करेंगे, सॉरी इसका अवकलन करेंगे मतलब इसका अवकलन कर दिया, अब इसका समाकलन करेंगे, ठीक। तो ये हो जाएगा ई की पावर माइनस यक्स और बटे में माइनस वन हो जाएगा, ठीक, और ये हो जाएगा डी एक्स। उसके बाद में यहाँ पर क्या है, ई का power minus x sec x into में टेन यक्स डी एक्स, ठीक। और उसके बाद में ये हो जाएगा हमारा माइनस का ई एक्स सेक यक्स, ये है आपका माइनस में, ठीक, माइनस का सेक यक्स माइनस, और देखो ये माइनस लगा है, ये माइनस लगा है, ये माइनस माइनस हो जाएगा प्लस, ठीक। और ये हो जाएगा हमारा ई का पावर माइनस यक्स इंटू में लिखा है सेक यक्स इंटू में टेन यक्स का डी एक्स, और ये है माइनस का ई यक्स और ये है सेक यक्स इंटू में टेन यक्स का डी एक्स, ठीक। देखो ये प्लस में ये माइनस में, इससे ये कट जाएगा, तो यहाँ पर बचेगा ई का power minus x sec x plus में सी, ठीक। ये हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक। चलिए अब अगला सवाल देखते हैं।
अब देखो ये है हमारा सवाल नंबर तेरह। अब इस सवाल में हमें क्या करना है, सबसे पहले इसको ऐसा करते हैं, ये जो वन है वन को और यक्स स्क्वायर को इसको एक साथ कर लो और यक्स को एक साइड कर लो, ठीक। इसको मतलब ऐसे बनाओगे तो ये हो जाएगा हमारा ई का पावर माइनस टेन इनवर्स हो जाएगा और ये वन प्लस में यक्स स्क्वायर प्लस में यक्स, ठीक, और बटे में वन प्लस में यक्स स्क्वायर, ठीक। तो मतलब इसको एक साथ कर लो और इसको एक साथ कर लो और यहाँ से जो प्लस है यहाँ से इसको अलग अलग कर लो, ठीक। तो कुल मिलाकर ये हमारा हो जाएगा ई का पावर टेन इनवर्स यक्स और ये बन जाएगा हमारा वन प्लस में यक्स स्क्वायर बटे में हर हमारा ये है, ठीक। उसके बाद प्लस में यक्स स्क्वायर बटे में वन प्लस में यक्स स्क्वायर और ये हमारा डी एक्स, ठीक। अब यहाँ पर देखो इससे ये कट जाएगा तो यहाँ पर इसके स्थान पर एक बचेगा, तो यहाँ पर अब यहाँ पर इसका ब्रैकेट खोल देते हैं, ठीक। तो जाएगा ई की पावर टेन इनवर्स यक्स एक, यहाँ पर एक बचेगा, एक से इसमें गुणा करोगे तो वही हो जाएगा, तो ये हमारा हो जाए यानी हमारा हो जाएगा डी एक्स, ठीक। उसके बाद ये समाकलन के यहाँ पर चिन्ह लगा देना आपको, ठीक। उसके बाद में यहाँ पर हो जाएगा प्लस में और यहाँ पर हो जाएगा, इसमें गुणा करेंगे तो हो जाएगा E tan inverse x into में और ये क्या है, सॉरी यहाँ पर ये यक्स है, ठीक, क्योंकि देखो ये देखो ये यक्स है तो यहाँ पर यक्स स्क्वायर नहीं यक्स लिखना है और बटे में वन प्लस में यक्स स्क्वायर डी एक्स, ठीक। अब देखो यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर सबसे पहले आपको ऐसा करते हैं, यहाँ पर गुणे में एक मान लेते हैं और मानने के बाद इसका समाकलन कर देते हैं, फिर उसके बाद ये आ जाएगा, ठीक। मतलब इसको नहीं सॉल्व करना, सिर्फ इसको सॉल्व करना है। इसको हम लोग सेकंड मान लेंगे, इसको फर्स्ट मान लेंगे। तो यहाँ पर जो पहला है उसको पहले उसी तरीके से लिख दो, ठीक। उसके बाद दूसरे का समाकलन कर दो, दूसरे का समाकलन करेंगे यक्स हो जाएगा, ठीक। माइनस लगाएंगे, इसका अवकलन करेंगे तो देखो ई का पावर टेन एक्स का पहले इसे ही हो जाएगा, फिर उसके बाद टेन एक्स का दोबारा से होगा, तो दोबारा से होगा तो ये हो जाएगा वन प्लस में यक्स स्क्वायर हो जाएगा, ठीक। मतलब ये टेन ई की पावर टेन एक्स का जो है इसका समाकलन हो गया, सॉरी अवकलन हो गया, ठीक। उसके बाद दूसरे का समाकलन करना है तो एक का समाकलन करेंगे यक्स हो जाएगा, ठीक, और ये हो जाएगा डी एक्स। उसके बाद प्लस में ये लिखा इधर टेन इनवर्स यक्स और बटे में वन, सॉरी ये क्या हो गया, वन प्लस में यक्स स्क्वायर डी एक्स, ठीक। मतलब ये लिखा है, ये जो लिखा है तो ये हमारा बन जाएगा यक्स, सॉरी यक्स ई की power tan inverse x plus में इधर हमारा लिखा है माइनस का लिखा है ई यक्स, उसके बाद में यक्स बटे में वन प्लस में x square d x plus में इधर लिखा है ई टेन इनवर्स यक्स, ये हमारा टेन इनवर्स यक्स, ठीक। उसके बाद यक्स बटे में वन प्लस में यक्स स्क्वायर डी एक्स, ठीक। देखो ये भी वही, ये भी वही, ये से ये कट जाएगा, ठीक। तो यहाँ पर जो बचेगा हमारा आंसर हो जाएगा ई और मतलब यक्स ई का power tan inverse x plus में सी, ये हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक। तो देखो ये जो चैप्टर है प्रश्नावली सात दशमलव जो ग्यारह आपका है ये समाप्त हो चुका है। इसके बाद हम लोग अगले वीडियो में पढ़ेंगे यानी प्रश्नावली सात दशमलव बारह को, ठीक। तो देखो आप लोग इसी तरह से अपना प्यार और सपोर्ट बनाए रखें और पूरा सिलेबस मैं आपको पूरा कराऊंगा मैथ का, ठीक, इस बुक से, यानी जो Chitra Prakashan का बुक है। और अगर आपने मतलब अगर आपको वीडियो पसंद आया तो आप वीडियो को लाइक कर दें और वीडियो को बिना कहे आप लोग लाइक कर दिया करो अगर आपको पसंद आया आता है तो। और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, मतलब अगर आप पहली बार आए हैं इस चैनल पर, और तो फिर आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि यहाँ पर डेली इसी तरह के एजुकेशनल वीडियो मिलते रहते हैं, ठीक। और अगर का आपके पास कोई भी डाउट है तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, क्योंकि हम कमेंट बॉक्स डेली पढ़ा करते हैं, ठीक। और, और अगर फिर भी अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम होती है, और जैसे कि मान लो कोई सवाल है आपको नहीं आ रहा है, ठीक, समझ में नहीं आ रहा है कोई भी सवाल किस मतलब अगर आप Chitra Prakashan से पढ़ रहे हैं और उसके बाद आपको कोई भी सवाल नहीं आ रहा है तो आप ऐसा कर सकते हैं, इंस्टाग्राम पर जाकर हमें वहाँ पर डायरेक्ट मैसेज कर सकते हैं फ़ोटो खींचकर, मैं वहाँ पर आपको उसका सोल्यूशन फ़ोटो खींचकर दे दूँगा, ठीक। और मतलब वहाँ पर जाकर इंस्टाग्राम पर हमें अगर फॉलो नहीं किए हैं तो इंस्टाग्राम पर जाकर हमें फॉलो कर लें, ठीक। वहाँ पर इंस्टाग्राम पर सर्च करना topic knowledge, तो वहाँ पर आपको मेरा चैनल मिल जाएगा, वहाँ पर जाकर हमें फॉलो कर लेना, फॉलो करके वहाँ पर डायरेक्ट मैसेज कर देना अगर आपको कोई भी डाउट है या फिर आप कुछ भी पूछना चाहते हैं तो आप वहाँ पर हमें डायरेक्ट मैसेज करके पूछ सकते हैं इंस्टाग्राम पर, ठीक। तो I hope आप समझ गए होंगे। तो चलते हैं, मिलेंगे अगले वीडियो में, यानी प्रश्नावली 7.12 वाले वीडियो में, ठीक। तो चलते हैं, मिलेंगे अगले वीडियो में। So thanks for watching and see you again in next video.